से आप शुरू करना है। पिछले बार मैंने बताया है, मेनली तीन बात में हम चुपचाप नहीं बैठना। नंबर वन बात हमारा प्रार्थना जीवन। दूसरा बात मैं बाद में बताएंगे, वो यही है हमारा आराधना में हम चुपचाप नहीं बैठना। तीसरा बात यही है सुसमाचार बचाने का, सॉरी बताने का विषय में कभी भी हम चुपचाप नहीं बैठना। लेकिन इसका पहले भाग हम पढ़ते हैं, हम प्रार्थना का विषय में, प्रार्थना का स्वभाव में कभी भी चुपचाप नहीं रहना। प्रार्थना के लिए हम मुंह खोलना है, प्रार्थना के लिए समय हम ढूंढना है, प्रार्थना करने वाला एक आदत हमारा जीवन में लाना है। अगर ऐसे ला सकते तो बहुत कुछ आशीष आपका जीवन में आप पाने के लिए जा रहा है। पिछले समय में मैं बहुत लोगों का दृष्टांत दिया है। एस्तेर प्रार्थना किया, एक देश का कानून बदल दिया। आमेन। तलवार और मृत्यु उनका जिंदगी से, पीढ़ी से दूर हो गया। अगर आप प्रार्थना करें हैं तो मृत्यु आपका घर से दूर जाएगा। आमेन। मृत्यु आपका पीढ़ी से दूर जाएंगे। आगे आने वाला विपत्ति, आंसू, दुख, नुकसान, आगे निंदा का सारे अनुभव आपका जिंदगी में नहीं आएंगे। आप अकेला प्रार्थना के लिए आ सकते तो उस प्रकार का चमत्कार जैसे एस्तेर का जीवन में किया है, यहूदी जाति के लिए किया है, वैसे आपका परिवार और आपके लिए भी परमेश्वर करेंगे। आमेन। पिछले समय में एस्तेर जैसा उपवास के साथ अकेला प्रार्थना के लिए समय बिताया हुआ भाई और बहनों, कितना कितना बार मृत्यु का शक्ति आपका घर में आने के लिए कोशिश किया, लेकिन आपका प्रार्थना का कारण स्वर्गदूत मृत्यु का आत्मा को दूर किया है। आमेन। प्रार्थना करने वाला हर एक व्यक्ति का माथे पे, हर एक व्यक्ति का घर का चौखट में, हर एक व्यक्ति का हर एक विषय में परमेश्वर का चापा हमेशा होते हैं। वहां पर मृत्यु का आत्मा को प्रवेश नहीं कर पाएगा। आमेन। आपका खिलाफ बनाने वाला कोई भी हथियार, दुनिया का लोग बनाने वाला कोई भी काम हो, कोई भी you know कुछ भी हो, कभी भी आपका जीवन में सफल नहीं होगा। आमेन। पिछले समय में प्रार्थना किया हुआ भाई और बहनों, अभी भी अकेला बैठकर रात का समय रो रो कर दुआ करने वाला एस्तेर, परमेश्वर का सामने अकेला बैठ के जब समय मिलते तब प्रार्थना करने वाला देखा ही आपका जिंदगी में आगे भी मृत्यु का शक्ति नहीं छू सकते हैं, विपत्ति आपका घर में नहीं आ सकते हैं, महामारी क्लेश आपका जीवन में कभी भी आने का अनुमति परमेश्वर नहीं देगा। आपका चारों तरफ परमेश्वर का बाड़ा होगा। आमीन। परमेश्वर अपना अग्नि का बाड़ा से, परमेश्वर यीशु मसीह अपना लहू का बाड़ा से आपको संभाल कर रखेंगे। आप चलाने वाला गाड़ी में, आप रहने वाला घर में, आप काम करने वाला ऑफिस में, आप चलने वाला रास्ता में, जहां जहां आप जाते हैं हर जगह में स्वर्गदूत आपको हर प्रकार का आंसू से, मृत्यु से, नुकसान से बचाएंगे। ऐसे व्यक्तिगत प्रार्थना करने वाले लोगों के जीवन में ऐसे आशीष होगा। आमीन। और यीशु मसीह का बारे में मैंने बताया, यीशु मसीह सबसे बड़ा एग्जाम्पल है अकेला बैठ के दुआ करने में। आमीन। जब यीशु मसीह इस धरती पे था, इतना बिजी व्यक्ति था, क्योंकि केवल साढ़े तैंतीस साल के अंदर पिता परमेश्वर सौंपा हुआ सारे कर्तव्य पूरा करना है, लेकिन यीशु मसीह इसका बीच में भी अकेला बैठ के प्रार्थना करने वाला स्वभाव नहीं छोड़ा है। जब उनको समय मिला और परमेश्वर का उपस्थिति में प्रार्थना करने के लिए आ गया है। आमीन। इसलिए भाई और बहनों, इस कारण से यीशु का नाम आज दुनिया में सबसे ऊंचा नाम है। आमीन। यीशु मसीह का नाम का सामने सारे घुटना टेकेगा, सारे जीभ कहेंगे यीशु मसीह सच्चा खुदावंद परमेश्वर है। हालेलुया। यीशु मसीह का सामने भूत प्रेत जादू टोना तंत्र मंत्र सारे तांत्रिक विद्या एक पल में खत्म हो जाते हैं, क्योंकि यीशु मसीह जब शरीर में होकर यहां पर रह रहा था, अकेला प्रार्थना में आगे बढ़ा। इसलिए प्रार्थना करने वाला व्यक्ति का सामने दुनिया का सब चीज घुटना जरूर टेकेगा। Hallelujah, hallelujah. इसलिए आपको परेशान करने वाला, आपका सामने आपको चैलेंज करने वाला, आपको ऐसे करेंगे वैसे करेंगे करके आपको डराने वाला कोई भी सिचुएशन हो, लेकिन डरना नहीं। आप अकेला बैठ के प्रार्थना करने वाला एक प्रार्थना योद्धा है तो शैतान का कोई भी योजना आपका जीवन में पूरा नहीं होगा। हालेलुया। पिछले समय में प्रार्थना करके कितना बार कितना बार शैतान का ऐसे वाला योजना को हम हम कैंसल किया है, अधूरा किया है, हमारा जिंदगी में प्रकट होने के लिए भी परमेश्वर नहीं दिया। उस तरीका में जय का झंडा हमारे ऊपर प्रभु ने खड़ा कर दिया है। ये प्रार्थना का एक फल है। इसलिए प्रार्थना का स्वभाव नहीं छोड़ना, प्रार्थना में आगे बढ़ना है। हालेलुया।
प्रार्थना करने वाला व्यक्ति कभी लज्जित नहीं होगा, कभी पराजित नहीं होगा। किसी का सामने निंदित होने के लिए परमेश्वर अवसर नहीं देगा। इसलिए प्रार्थना का आदत में आगे बने रहिए। अभी तक ये आदत नहीं है तो प्लीज वो आदत में आने के लिए आप समर्पण कीजिए। आमीन, आमीन, आमीन। आज व्यक्तिगत प्रार्थना का तीसरा एक व्यक्ति का दृष्टांत में देना चाहता हूं। तीसरा व्यक्ति के बारे में पिछले हफ्ते मैंने बताया, चौथी व्यक्ति के बारे में आज बोला, बोलेंगे। पिछले हफ्ते किसका बारे में बताया, याद है क्या? दाऊद का बारे में बताया। दाऊद तकड़ा पाप करने के बाद वो अकेला परमेश्वर का सामने आया। एक मन फिराव का प्रार्थना, एक पश्चाताप का प्रार्थना, एक पापों की क्षमा का प्रार्थना परमेश्वर का सामने किया है। अगर आपका जीवन में कोई गलती है, कुछ गलत स्वभाव अभी भी आप छोड़ने के लिए चाहते हैं लेकिन आपको नहीं छोड़ रहे, कुछ गलत स्वभाव से आप बाहर आना चाहते हैं, अगर ऐसे आपको जीवन में कुछ मुश्किल है तो दाऊद हमारा सामने एक दृष्टांत है। उन्होंने प्रभु का सामने आके अपना गुप्त पापों को, उन्होंने पब्लिक में किया हुआ पापों को, अपने अपराधों को एक एक परमेश्वर का सामने गिन गिन के अंगीकार करके प्रार्थना किया। बाइबल में हम साफ कहते हैं दाऊद नाश नहीं हुआ, प्रभु उनको क्षमा दिया है। हालेलुया। दाऊद जैसा आपका जीवन के अंदर भी अगर आप परख के देखें तो पाप का बहुत बड़ा गिनती होगा, पाप का बहुत बड़ा चरित्र होगा, पाप का बहुत सारे आदत होगा, पाप का बहुत सारे स्वभाव होगा, लेकिन एक एक स्वभाव को, पाप को, गलती को प्रभु का सामने आप याद करना, उसके बाद खुल्लम बोलना, बिना शर्म बोलना। परमेश्वर सब कुछ जानते हैं, आप नहीं बोले तो भी उनका सामने सब कुछ नंगा पड़ा है। आमीन। उनका सामने कोई भी चीज नहीं छुपा सकते हैं। इसलिए इतना महान सर्वव्यापी परमेश्वर का सामने, सर्वज्ञानी परमेश्वर का सामने आपको कोई भी चीज नहीं छुपा सकते। आपका पप्पा से, मम्मी से, पति से, पत्नी से, भाई से, बच्चों से, पास्टर से, पड़ोसी से, बॉस से अपना गलती को छुपा सकते हैं, लेकिन तेजोमय आग के सामने, अग्निमय आंखों के साथ देखने वाला यीशु मसीह का सामने हमारा कोई भी पाप, गलती, हमारा कोई भी गुनाह नहीं छुपा सकते। इसलिए प्रभु चाहते हैं आओ उनका सामने बैठो, एक एक गलती आप अंगीकार करके क्षमा मांगो। आमीन। ऐसे कितने लोग पिछले समय में किया है, हाथों को उठाकर धन्यवाद करें।
अगर नहीं किया है तो अभी भी अवसर है। आमीन। अभी भी परमेश्वर आपको जिंदा रखा है। आपका बचपन से लेकर आप बहुत बार किया हुआ कुछ गलती, अभी भी वो स्वभाव आपका जीवन में होगा। आप यीशु मसीह के सामने मान लीजिए, यीशु मैं एक पापी हूँ, मेरे अंदर ये आदत है, ऐसे एक गलत स्वभाव है, ऐसे एक सोच है, ऐसे एक विचार है, ऐसे एक संपर्क है, ऐसे एक गलत रास्ता है। प्रभु यीशु मैं इसमें से बाहर आना चाहता हूं। उसके बाद आप परमेश्वर का सामने अंगीकार करना है। हालेलुया। क्षमा मांगना है। यीशु पापों की क्षमा देते हैं। पिछले बार हम ये भी सुना है कि दुनिया का सबसे बड़ा आशीष है पापों की क्षमा। आमीन। पापों की क्षमा मिलने से आपका दिल के अंदर सबसे बड़ा शांति भरेगा। आमीन। हालेलुया। आपका अशांति को दूर करने के लिए दारू पीने से, नशा करने से, सिनेमा देखने से, इधर उधर आप एंटरटेनमेंट के लिए जाने से काफी नहीं होगा। थोड़ा समय के लिए आपका दुख का भूलेंगे, आपका समस्या आप शायद भूलेंगे। थोड़ा समय के बाद डबल आपका जीवन में डिप्रेशन, परेशानी, दुख, किया हुआ गलती का याद आते रहेंगे और आप डबल करना पड़ेगा एंटरटेनमेंट और नशा और इत्यादि चीज और भूलने के लिए। इसलिए लोग ऐसे करके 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 उनका अशांति से कभी बाहर नहीं आएगा। अशांति दूर करने के लिए किया हुआ गलत आदत का गुलाम बनेंगे। इसलिए इस दुनिया में कुछ आप किया हुआ गलत पाप को, स्वभाव को दूर करने के लिए, उसमें से बाहर आने के लिए जो आप करते हैं वो आपको बाद में खत्म करेंगे, लेकिन वो आपके लिए परिहार नहीं है। लेकिन आज आपका सामने एक परिहार का मार्ग मैं बताना चाहता हूं। अभी यीशु आपका सामने खड़ा है। आमीन। यीशु में कोई पाप नहीं है, लेकिन आप किया हुआ सारे पाप यीशु जानते हैं। आपका सारे पाप का सजा यीशु अपने ऊपर ले लिया है। आज से 2000 साल पहले यीशु सूली पर हम सबके लिए अपना जीवन दिया है। यीशु मसीह अपना खून बहाकर अभी जी उठकर हमारा सामने खड़े होकर बताते, बेटा तेरा पाप का सजा मैंने सह लिया है, तुम्हारा पाप को धोने के लिए मैं खून बहाया है, मैं निष्पाप होकर आपके लिए अभी खड़ा है। मेरा सामने तुम्हारा पाप को मान लो, गलती को मान लो, गुनाह को मान लो, अपराध को मान लो, मेरे से अंगीकार करो, मैं आपको क्षमा देना चाहता हूं। आमीन। दुनिया का कोई भी नदी में, कोई भी पुण्य पानी से, कोई भी रीति रिवाज से आपका पाप को नहीं मिटा सकते हैं। केवल यीशु मसीह का लहू आपका तमाम पापों को मिटा सकते हैं, दूर सकते हैं, दू-, दूर कर सकते हैं, धो सकते हैं। इसलिए ये यीशु का सामने कितने लोग बताएंगे, यीशु मैं एक पापी हूँ, मेरे अंदर गलतियां बहुत हैं, मेरा जीवन इस प्रकार का कमियां बहुत हैं, प्रभु यीशु क्षमा कीजिए, ये स्वभाव से मैं बाहर आना चाहता हूँ। जैसे दाऊद दुआ किया वैसे मुझसे धोने के लिए कौन दुआ करेंगे? क्षमा देने के लिए यीशु मसीह आपका सामने खड़ा है। हालेलुया। यीशु कभी भी आपका पाप को देख के नफरत नहीं करेंगे। दुनिया आपका पाप को देख के मारने के लिए पत्थर ले लेंगे, लेकिन यीशु कभी भी आपको दुख देने वाला नहीं है। आपका गलती को देख के आपको दुख देने वाला नहीं है, आपको दर्द देने वाला नहीं है, पत्थर वा-, हालेलुया फेंकने वाला नहीं है, निंदा करने वाला नहीं है। अपना गलती को मानकर मैं एक पापी हूं, मेरे अंदर इस प्रकार का गलतियां हो चुका है, प्रभु यीशु क्षमा कीजिए करके जो व्यक्ति अंगीकार करते हैं, हाँ प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर वो व्यक्ति को बिल्कुल साफ करेंगे। उस प्रकार प्रार्थना करके कितने लोगों को क्षमा पाया है, अपने हाथों को उठाकर धन्यवाद करिए। हालेलुया। अगर अभी तक उस प्रकार का प्रार्थना नहीं किया है तो आज प्रार्थना कीजिए, हम बैठ के दुआ कीजिए। यीशु आपका दिल में आना चाहते हैं, यीशु आपको साफ करना चाहते हैं, यीशु आपको यहाँ से एक नया व्यक्ति बनाकर, नया सृष्टि बनाकर आगे भेजना चाहते हैं। क्योंकि प्रभु का वचन में लिखा हुआ है दूसरा कुरिन्थी पाँच का सत्रह वचन में, यदि कोई मसीह में है तो वो नया सृष्टि है। Hallelujah, hallelujah. इसलिए मेरे प्रियो, यूहन्ना का पहले पत्र एक का नौ का लास्ट में लिखा हुआ है, यीशु मसीह का लहू आपका तमाम पापों को धोते हैं, शुद्ध करते हैं। आपका पाप लाल रंग का समान भी हो, यीशु मसीह श्वेत कपड़ा जैसा अपना लहू से आज शुद्ध करना चाहते हैं। आमीन। बाइबल के अंदर कितना कितना महापापियों को यीशु शुद्ध करके पवित्र बना दिया है। वो यीशु अभी भी हमारा बीच में खड़ा है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल हम सब लोग हैं। बाइबल के अंदर भी अनेक लोग हैं, हम सबको पता है मूसा नामक एक व्यक्ति एक व्यक्ति को खत्म किया है, लेकिन परमेश्वर उनको खत्म नहीं किया। वो अपना परमेश्वर के पास आके घुटने में आकर अपना पाप को अंगीकार किया, पाप को मान लिया। इसलिए एक व्यक्ति को हत्या किया हुआ मूसा को परमेश्वर शुद्ध करके बाद में एक बहुत बड़ा परमेश्वर का दास बना दिया है। हालेलुया।
आपको पता है दाऊद सबसे बड़ा पाप किया है, लेकिन हत्या किया, व्यभिचार किया, बहुत कुछ गलत किया है, लेकिन परमेश्वर का सामने अपना पाप को उन्होंने मान लिया है, उन्होंने अंगीकार किया है, क्षमा मांगा है। इसलिए परमेश्वर उनको धोकर नया बना दिया। अनेक भजन संगीत लिखने के लिए परमेश्वर उनको इस्तेमाल किया है। आमीन। उनका वंशावली के अंदर, उनका परंपरा के अंदर, उनका कुटुंब के अंदर यीशु मसीह भी आके पैदा हुआ है। इसलिए भाई और बहनों, पापों की क्षमा आज यीशु मसीह के पास है। आपका पाप कितना भी तकड़ा हो, कितना भी बड़ा हो, लेकिन क्षमा देने वाला यीशु यहां पर है। हालेलुया। कौन यीशु मसीह से बताएंगे, यीशु ऐसे मेरा जीवन में गलती है, क्षमा कीजिए। लेकिन साथ साथ यीशु मसीह के एक वाणी है, आगे पाप मत करो। हालेलुया। आगे पाप मत करना, कभी भी नहीं करना। एक पवित्र जीवन बिताना है। प्रभु हमें क्षमा देते हैं पवित्रताई में चलने के लिए। प्रभु हमें धर्मी बनाते हैं धार्मिकता में चलने के लिए। परमेश्वर हमें पवित्र बनाते हैं पवित्रताई में मिलने बनने के लिए। परमेश्वर हमें बेटा बेटी बनाते हैं उनका बेटा बेटी बनकर आगे रहने के लिए। उड़ाव पुत्र बनकर रहने के लिए नहीं, उड़ाव पुत्री बनकर रहने के लिए नहीं, उनका संग रहने के लिए परमेश्वर हमें बुलाया है। हालेलुया। इसलिए कोई पाप, कुछ लोग गाली बताया है, कुछ लोग मारा है, पीटा है, लड़ाई किया है, झगड़ा किया है, वो किया है, एक किया है, अलग अलग तरीका का पाप अलग अलग जीवन में होगा। लेकिन आपको पता है, हम हाथ रखने का जरूरत नहीं, लेकिन परमेश्वर का हाथ आपके ऊपर है। प्रभु आज आपसे बात करते हैं, मैं आपको अच्छा से जानता हूँ, तुम तुम्हारा गलती को मेरा सामने अंगीकार करो, मानो, मैं आपको क्षमा देना चाहता हूं। हालेलुया, हालेलुया। कितना लोग ऐसे दुआ करना चाहते हैं? आपको एक नया व्यक्ति बनाकर आगे परमेश्वर चलाना चाहते हैं। आमीन। इसलिए व्यक्तिगत प्रार्थना के अंदर पापों की क्षमा भी मिलते हैं। आज चौथी एक व्यक्ति के बारे में व्यक्तिगत प्रार्थना हमारा जीवन में बहुत ज्यादा आदर का अनुग्रह लेके आते हैं। आमीन, आमीन। व्यक्तिगत प्रार्थना जो व्यक्ति करते हैं उनका जीवन में आशीष का बहुत बड़ा भरपूरी होगा। आमीन। व्यक्तिगत प्रार्थना आशीष पाने के लिए परमेश्वर हमारा हाथ में दिया हुआ एक कुंजी है, एक चाबी है। हालेलुया। पढ़िए पहले इतिहास का पुस्तक चार अध्याय उसका नौ और दस वचन अभी हम पढ़ पढ़ेंगे। वहां एक व्यक्ति का बारे में हम पढ़ते हैं, याबेस नाम से एक व्यक्ति। पहले इतिहास का पुस्तक चार अध्याय इसका नौ और दसवां वचन।
माइक में, माइक में पढ़िए।
याबेस अपने भाइयों से याबेस अपने भाइयों से अधिक प्रतिष्ठित हुआ और उसकी माता ने यह कहकर उसका नाम याबेस रखा कि मैंने इसे पीड़ित होकर उत्पन्न किया।
हाँ,
याबेस ने इज़राइल के परमेश्वर को यह कहकर पुकारा, भला होता कि तू मुझे सचमुच आशीष देता और मेरा देश बढ़ाता और तेरा हाथ मेरे साथ रहता और तू मुझे बुराई से ऐसा बचा रखता कि मैं उससे पीड़ित ना होता। और जो कुछ उसने मांगा वह परमेश्वर ने उसे दिया।
आमेन। याबेस जो परमेश्वर से मांगा परमेश्वर उनको दे दिया। हमारा परमेश्वर से, यीशु मसीह से जो बात आप मांगते हैं, आज नहीं है तो कल पक्का आपको मिलेंगे। हालेलुया। लेकिन हमारा कमी, हम मांगते नहीं। मांग के देखिए, प्रार्थना करके देखिए, मैं आपको गारंटी देता हूं, देने के लिए हमारा परमेश्वर तैयार है। हालेलुया। यहां याबेस का बारे में ज्यादा मैं विवरण करना नहीं चाहता हूं, समय का कमी का कारण। चार अध्याय जब हम पढ़ते हैं, इज़राइल का एक गोत्र है यहूदी गोत्र, यहूदा गोत्र का वंशावली वहां पर विवरण किया हुआ है। उसमें एक व्यक्ति का नाम अचानक आ जाते हैं, उनका नाम है याबेस। क्या बोलते हैं? याबेस। कौन सा वचन है? पहले इतिहास का पुस्तक चार अध्याय नौ और दसवां वचन। याबेस शब्द का अर्थ यही है, दुख का पुत्र। क्या है? दुख का पुत्र। क्योंकि वहां पर लिखा हुआ है, जब ये बेटा पैदा हुआ, उनका मम्मी बहुत दुख में पड़ा, बहुत पीड़ा सहन किया, बहुत परेशान हो गया। वो परेशानी का बीच में, दुख का बीच में, नुकसान का बीच में, दर्द का बीच में उनका मम्मी उनको जन्म दिया। इसलिए मम्मी उनको नाम रखा है, कौन सा नाम? ये बे याबेश। याबेश नाम का अर्थ एक दुख में पैदा हुआ व्यक्ति है। याबेश का जिंदगी का शुरुआत देखे तो बहुत दुख से भरा हुआ एक जिंदगी है। उस प्रकार का एक परिवार में पैदा हुआ है, दुख से, आंसू से हमेशा रहने वाला एक मम्मी का बेटा बनकर पैदा हुआ है।
उनका जीवन में कोई आशा नहीं, कोई आशीष नहीं, कोई उन्नति नहीं, घर के अंदर शांति नहीं, कोई भी तरीका में उनका जीवन में उन्नति पाने के लिए मौका भी नहीं। उस तरीका का एक वातावरण में याबेश पैदा हुआ है। हमारा जिंदगी के अंदर भी यहाँ बैठने वाला अनेक लोगों का बचपन का अनुभव को देखिए, आपका परिवार का स्थिति देखिए, आपका पप्पा मम्मी का पुराना अवस्था थोड़ा मोड़ के देखिए। याबेश जैसा बहुत दुख से भरा हुआ एक परिवार में आप पैदा हुआ है। अच्छा कपड़ा नहीं, अब अच्छा खाना नहीं, अच्छा मकान नहीं, पढ़ाई करने के लिए आपको कोई सुविधा नहीं, दारू पीने वाला पापा, घर के अंदर झगड़ा लड़ाई हमेशा चलने वाले एक परिवार, घर के अंदर कोई उन्नति नहीं, हर प्रकार का दुख से भरा हुआ, मृत्यु से भरा हुआ, बीमारी से भरा हुआ, परेशानी से भरा हुआ, हर प्रकार का दर्द से भरा हुआ एक परिवार में आप लोगों से कुछ लोग पैदा हुआ है। याबेश जैसा, याबेश का जिंदगी को आप देखिए, आपका जिंदगी के साथ तुलना करके, हालेलुया। ऐसे एक परेशानी में पैदा हुआ एक व्यक्ति, आज हम पर बैठने वाला कुछ लोगों का स्थिति ऐसे होगा, शायद आपका घर के अंदर अभी भी 24 घंटे आंसू से एक भरा हुआ अनुभव होगा। आपका बच्चा बात मान नहीं मानते हैं, घर के अंदर नशा का सामर्थ्य है, शैतान का सामर्थ्य है, बीमारी का सामर्थ्य है, अलग अलग प्रकार का नुकसान है। जो कुछ आप करते हैं उसमें नुकसान के ऊपर नुकसान, हर तरीका में आर्थिक समस्या, शारीरिक तकलीफ, मानसिक व्यथा, हर प्रकार का समस्या से भरा हुआ कुछ लोग मुझसे सुनते हैं। याबेश जैसा ये स्थिति में रहने वाला भाई और बहनों, आपको इसमें से बाहर आने के लिए एक तरीका यही है, आप प्रार्थना के लिए आगे आना है। हालेलुया। आप प्रार्थना के लिए घुटना टेकना है। प्रार्थना का आदत आपका घर में लाइए। प्रार्थना करने के लिए आप समय अलग कीजिए। प्रार्थना करने वाले एक व्यक्ति बनिए। मैं आपको आज वचन का आधार पर गारंटी देता हूं, आज का आपका आंसू आने वाला समय में नृत्य में बदलने वाला है। हालेलुया। आज का आपका घर के अंदर का शून्य अवस्था भरपूरी में बदलने वाला है। आज आपका घर के अंदर का लगड़ा झगड़ा, लड़ाई झगड़ा आपका घर के अंदर शांति का माहौल बनाने वाला है। आपको अभी परेशान करने वाला आपका घर का लोग आने वाला समय में शांति का लोग बनने के लिए जा रहा है। आमीन। याबेश अपना अवस्था में चुपचाप नहीं बैठा। उन्होंने क्या किया? वहां पर लिखा हुआ है, उन्होंने प्रार्थना किया। प्रार्थना करने के बाद क्या हुआ? बाइबल में लिखा है वो प्रतिष्ठित व्यक्ति बन गया। आमीन, हालेलुया।
दुख से भरा हुआ व्यक्ति, शून्य अवस्था में रहा हुआ व्यक्ति, हर प्रकार का समस्या में रहा हुआ एक व्यक्ति समस्या का बीच में प्रार्थना करने के लिए तैयार हो गया है। आमीन। समस्या का बीच में रहने वाला कोई मुझसे सुनते हैं तो आप प्रार्थना करने के लिए तैयार हो जाइए। खुदावंद परमेश्वर का सामने घुटना टेकने के लिए तैयार हो जाइए, उपवास करने के लिए तैयार हो जाइए। आपका ऑफिस के अंदर का परेशानी आपको अभी नीचे गिराने वाला है तो आने वाला समय में सबका सामने एक प्रतिष्ठित व्यक्ति होने का तरीका में, एक आदर का विषय, एक आदर का व्यक्ति होने का विषय में सारे आपका ऑफिस का लोगों का सामने परमेश्वर आपके साथ करने वाला है। हालेलुया। अभी आपका पूरा खानदान के अंदर आप हर प्रकार का दुख में रहने वाला व्यक्ति होगा। शायद बाकी लोग उनका शादी में भी आपको बुलाने के लिए नहीं चाहा होगा, उस तरीका में आपको अलग किया होगा। आपका खानदान के अंदर सबसे छोटा अनुभव में, गरीबी अनुभव में, बहुत दुखी अनुभव में रहने वाला एक परिवार होगा। लेकिन आज मैं आपको गारंटी देता हूं, प्रार्थना के लिए घुटना टेक सकते तो आपका पूरा खानदान के अंदर परमेश्वर आपको एक आदरणीय व्यक्ति बनाने के लिए जा रहा है। आपका गली के अंदर आजकल लोग आपको बेकार समझते होगा, आपसे बात करने के लिए वो लोग नहीं चाहेगा, क्योंकि ये व्यक्ति से बात करने से कोई फायदा नहीं, वो हमारा जीवन में नुकसान आएगा। ये व्यक्ति लो, ये लोगों से दो-, दोस्ती बनाने से, उनका घर पे जाने से, उनसे बात करने से हमारा जीवन में नुकसान होगा, शराब होगा, परेशानी होगा। ये लोगों से अच्छा संबंध रखना अच्छा नहीं है करके सोचने वाला लोग आस, आस पड़ोस में होगा। लेकिन ऐसे स्थिति में रहने वाला भाई और बहनों, आप प्रार्थना के लिए घुटने टेकिए, प्रार्थना के लिए परमेश्वर का सामने आइए। आपका अवस्था बताकर यीशु मसीह से प्रार्थना करके देखिए, गली के अंदर आपको परमेश्वर रानी और राजा बनाने के लिए जा रहा है। हालेलुया। समाज के अंदर आपको परमेश्वर आदर करने के लिए जा रहा है। आजकल आपको नफरत करने वाला दोस्त लोगों का सामने, आपके साथ पढ़ाई करने वाले लोगों का सामने, आप जहां रहते हैं वहां सब लोग आपको नीचे समझते होगा। लेकिन प्रार्थना के लिए यह स्थिति में घुटने टेकने के लिए आप तैयार है तो आज वचन के आधार पर आप विश्वास कीजिए, हमारा परमेश्वर कभी आपको नहीं छोड़ेगा। सबका सामने प्रभु आपको सिर बनाने के लिए जा रहा है। हालेलुया। शायद आपका घर के अंदर हमेशा लड़ाई होगा, झगड़ा होगा, शून्य अवस्था होगा, रेशन नहीं होगा, खाना नहीं होगा, बहुत मेहनत कर रहे हैं, पैसा नहीं है, हमेशा बुखार, हमेशा बीमारी, हमेशा डॉक्टर, हॉस्पिटल इत्यादि अवस्था में देखने वाला सब लोग बताते, देखो उनका घर में हमेशा बीमारी है, हमेशा डॉक्टर के पास है, हमेशा हॉस्पिटल में है, उनके पास कुछ भी नहीं है, हमेशा उधार लेने के लिए इधर उधर भाग रहा है, उनके पास कोई बढ़ोतरी नहीं है। यह स्थिति में रहने वाला भाई और बहनों, आप प्रार्थना के लिए घुटने टेक के देखिए, व्यक्तिगत रीति में परमेश्वर का सामने बैठकर अपने अवस्था बोल के रो रो कर परमेश्वर से प्रार्थना करके देखिए, आज जैसे याबेस को परमेश्वर एक प्रतिष्ठित व्यक्ति बना दिया, आमेन, वैसे आपका स्थिति को भी प्रभु बदलने वाला है। हालेलुया, आमेन। याबेस क्या किया? उनका अवस्था में नाश होने के लिए नहीं चाहा, उनका अवस्था से बाहर आने के लिए उन्होंने नहीं, उन्होंने सोचा है। इसलिए उन्होंने क्या किया? प्रार्थना करने के लिए एक निर्णय लिया। किसके साथ? प्रार्थना करके मदद करने के लिए कोई नहीं है, कोई पास्टर नहीं है, मम्मी नहीं है, पापा नहीं है, भाई नहीं है, पड़ोसी नहीं है, विश्वासी नहीं है, कोई नहीं, अकेला अकेला व्यक्तिगत रीति में उन्होंने एक निर्णय लिया, मैं प्रार्थना करूंगा, यीशु से दुआ करूंगा। मेरा घर एकदम परेशानी में है, दुख में है, मेरे शरीर में बीमारी भरा हुआ है, मैं मेडिसिन खा खा के थक गया है, खड़े होने के लिए मैं, मेरे अंदर ताकत नहीं है। इस तरीका का अवस्था में रहा हुआ, इतना दुख से भरा हुआ याबेस परमेश्वर का सामने एक निर्णय लिया, मैं यीशु से दुआ करूंगा। आमेन, हालेलुया। दुआ किससे प्रार्थना करने के लिए उन्होंने लिया है? वहां पर लिखा है दसवीं वचन में, इज़राइल की परमेश्वर।
परमेश्वर।
देखिए, प्रार्थना करना बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन किसके सामने करना वो भी सबसे इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं शुरुआत में बताया, सारे धर्म के अंदर प्रार्थना है, सारे विश्वास के अंदर प्रार्थना है, लेकिन किससे प्रार्थना करना उस हिसाब से आपका जीवन में आपका समस्या आशीष में बदलेगा। हालेलुया। अगर गलत जगह में जाकर प्रार्थना करें तो, गलत व्यक्ति से प्रार्थना करें तो, गलत परमेश्वर के सामने जाकर प्रार्थना करें तो कोई फायदा नहीं, क्योंकि हमारा जिंदगी में अनुभव है, बहुत साल से कर रहे, कोई फायदा हुआ है क्या? नहीं। लेकिन यीशु मसीह के पास आके प्रार्थना करके देखिए, ये फायदा आपका जीवन में दिखाई देगा। हालेलुया।
यहां पर बैठने वाला अनेक लोगों का, अनेक लोगों का गवाही है, अनुभव है। हम उधर गया, इधर गया, वहां गया, वो किया, ये किया, सब कुछ किया जिंदगी में। आखिरी में यीशु मसीह के पास आके दुआ करने से एक पल में यीशु मेरा घर का स्थिति को बदल दिया, मेरा बेटा को ठीक कर दिया, मेरा घर का जिंदगी में, मेरा जीवन के अंदर बहुत सारे आशीष परमेश्वर ने दिया है। ये सबका जीवन का अनुभव है यीशु में आया हुआ लोगों का। हालेलुया। याबेस कोई गलत भगवान के पास नहीं गया, कोई गलत आ, परमेश्वर के पास नहीं गया। उन्होंने कहां गया? इज़राइल की परमेश्वर का सामने। इज़राइल की परमेश्वर को एक विशेषता होते हैं, वो नकली नहीं है, असली परमेश्वर है। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. वो आकाश और पृथ्वी को बनाया हुआ परमेश्वर है। हम देखने वाला तारों को, ये नक्षत्रों को, ये सूरज को, सारे वृक्षलतादि, पशु पक्षी, सारे चीजों को बनाया हुआ सृष्टिकर्ता परमेश्वर है। हालेलुया। वो सनातन है, वो आदि और अंत है, वो जिंदा है, वो सर्वसामर्थी है, वो सर्वव्यापी है, वो धर्मी है, वो स्नेही है, वो सर्वशक्तिमान। सच्चा खुदा को उन्होंने ढूंढा है। आमीन। हमारे अंदर भी सच्चा परमेश्वर को ढूंढने वाला एक स्वभाव होना चाहिए। इधर उधर जाके हाँ नमस्कार करने से कोई फायदा नहीं। आमीन, हालेलुया। आकाश और पृथ्वी को बनाया हुआ सच्चा परमेश्वर का सामने आके धन्यवाद करके देखिए, नमस्कार करके देखिए, दंडवत करके देखिए, उपासना करके देखिए, फायदा जरूर जरूर होगा। Hallelujah, hallelujah. हमारा परमेश्वर आकाश और पृथ्वी को बनाने वाला परमेश्वर है। हमारा परमेश्वर का शक्ति के बारे में बाइबल के अंदर कितना कितना एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। समय का कमी का कारण मैं नहीं बताता हूं, फिर भी दो वचन आपका सामने बोलना बहुत जरूरी है। यशायाह का पुस्तक चालीस अध्याय, इसका बारह वचन को ही पढ़िए। यशायाह का पुस्तक चालीस का बारह।
किसने महासागर को चुल्लू से, चुल्लू से मापा?
हाँ, हमारा परमेश्वर क्या है? कौन है?
महासागर को अपने हाथों में मापने वाला।
महासागर। महासागर का मतलब क्या है? हाँ, इतना बड़ा समुद्र देखा होगा। यह समुद्र का पानी को वो कैसे नापते हैं? हाँ, अपना हाथ में नापते हैं। हालेलुया। यहां कोई सरकार है क्या इसे नापने वाला? ऐसे कोई नेता को नाप कर सकते हैं क्या?
इस दुनिया का इतना बड़ा समुद्र का जल को, पानी को परमेश्वर अपना हाथ से नापते हैं। और
और किसने बित्ते से आकाश को नाप का नाप हुआ?
हमारा परमेश्वर आकाश को कैसे नापते हैं? ऐसे। हालेलुया। ऐसे तो उनका हाथ कितना बड़ा होगा, इसलिए बाइबल में पढ़ा, पढ़ते हैं उनका हाथ में पढ़ना बहुत मुश्किल है हमारा जीवन में। अगर उनका हाथ में हम रहे तो किसी को छू सकते हैं क्या? हमारा परमेश्वर का हाथ हमारा ऊपर है। हालेलुया। आकाश को अपना हाथ से नापने वाला परमेश्वर। ये आकाश का कोई सीमा कोई देखा है क्या? देखा है तो इसका पिक्चर प्लीज दिखाइए। इतना विशाल आकाश मंडल को अपने हाथ से नापने वाला परमेश्वर है इस्राएल की परमेश्वर। हालेलुया। ये बेश प्रार्थना किया है इतना बड़ो सर्वशक्तिमान परमेश्वर का सामने। आमीन। समुद्र का सारे पानी को अपना हाथ में नापने वाला परमेश्वर है। आज मैं प्रचार करने वाला यीशु मसीह। हालेलुया। यहोवा परमेश्वर। और क्या लिखा है?
किसने पृथ्वी की मिट्टी को नपुए से भरा? और
आ, वो पृथ्वी का मिट्टी को कैसे? हाँ, आप लोग जो गेहूँ नापने वाला, चावल नापने, नापने वाला पिछले समय में, पुराना समय में देखा होगा। आजकल आ गया है किलोग्राम सब कुछ, लेकिन पुराना समय में एक ग्लास जैसा कुछ चीज था, उसमें से नापता था। जैसे हम चावल नापते हैं आजकल, हम घर के अंदर है ना, आटा निकालने का समय एक ग्लास में दो ग्लास तीन ग्लास ऐसे नाप के डालते हैं, क्योंकि घर का मेंबर्स का हिसाब से मैं ऐसे करता हूँ। <laughs> हम लोग ऐसे करते हैं। हालेलुया। हमारा परिवार के अंदर करते हैं, इसलिए मैं बताता हूँ। लेकिन हमारा परमेश्वर क्या करते हैं, ये पृथ्वी का सारे मिट्टी को जैसे आप आटा ग्लास के अंदर नापते हैं, वैसे सारे मिट्टी को नापते हैं। Hallelujah, hallelujah. हमारा परमेश्वर कितना महान है। हालेलुया। यहाँ पर 25 गज का तोड़ा मिट्टी के लिए कितना लड़ाई हो रहे है, कितना ज्यादा केस चल रहा है, कितना ज्यादा हत्या हो रहे है, कितना ज्यादा परेशानी यहाँ पर हो रहे हैं। ऐसे एक टुकड़ा जगह खरीदने के लिए लोग इधर उधर कितना लोन के लिए भाग रहा है, लेकिन हमारा खुदावंद परमेश्वर ये पृथ्वी का सारे मिट्टी जैसे हम आटा ग्लास में नापते हैं वैसे नापने वाला है। Hallelujah, hallelujah. और पढ़िए।
और पहाड़ों को तराजू में और पहाड़ियों को कांटों में तौला है।
आमीन। हिमालय पर्वत, सारे दुनिया का पर्वत पहाड़ को कैसे करते हैं? आजकल सब्जी जैसे हमारा सब्जी वाला तोलता है, वैसे हमारा परमेश्वर तोलते हैं। हालेलुया। ऐसे तो हमारा परमेश्वर का मसल कितना बड़ा होगा। हालेलुया, आमीन। हिमालय पर्वत को कोई ऐसे तोल के देखा है क्या? ये केवल एक पर्वत नहीं, दुनिया का सारे पहाड़ों को, पर्वतों को हमारा परमेश्वर तोलते हैं। हालेलुया। इतना बड़ा है हम आराधना करने वाला परमेश्वर। हालेलुया। हमारा परमेश्वर को छोटा नहीं समझना। आपको पचास हजार रुपये देने के लिए मुश्किल है करके नहीं समझना। जब परमेश्वर के पास आते हैं आप बोलना है पुराना सारे धन संपत्ति हमारा परमेश्वर के पास है, दुनिया का सब कुछ उनका पास है। उनका सामने पचास हजार देखिए एक बिंदु जैसा है। हालेलुया। बिंदु से भी अनेक करोड़ों नीचे हैं। आमीन, हालेलुया। इसलिए इतना बड़ा परमेश्वर में विश्वास करके आप बताओ, पचास का जगह में पचास करोड़। हालेलुया, हालेलुया, आमीन। इतना बड़ा परमेश्वर को हम आराधना करते हैं, विश्वास करते हैं। ये परमेश्वर से आप मांगने से आपको एक पचास गज का प्लॉट नहीं मिलेगा, जरूर मिलेगा। हालेलुया। और क्या पढ़िए नीचे।
किसने यहोवा की आत्मा को मार्ग बताया?
आमीन। देखिए ये वचन आपका मन में लिखे रखना। कौन सा वचन है? यशायाह का पुस्तक चालीस का बारह।
चालीस बारह तक।
एक और वचन पढ़िए, नया नियम से हम पढ़ेंगे। पहले तीमुथियुस का पत्री छह अध्याय इसका पंद्रह सोलह वचन पढ़िए।
जिसे वह ठीक समय पर दिखाएगा, जो परम धन्य और एकमात्र अधिपति और राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु है।
आमीन। पंद्रह वचन अच्छा से पढ़िए। कुछ लोग पढ़ने से मुझसे समझ में आ जाते, सबसे पहले पढ़ रहे हो। अच्छा से पढ़िए प्लीज।
जिसे वह ठीक समय पर दिखाएगा, जो परम धन्य और एकमात्र अधिपति धन्य
हाँ, वो कौन है? परम धन्य है। हमारा परमेश्वर कौन है? परम धन्य। और टू,
और एकमात्र अधिपति।
एकमात्र अधिपति है। हालेलुया। हमारा परमेश्वर का अधीन में है सब कुछ। वो सब चीजों का अधिपति है, अधिकारी है। हाँ, एकमात्र अधिकारी। आमीन। इसका मतलब यीशु मसीह का अधिकार के ऊपर कोई अधिकार है क्या? कोई अधिकारी है क्या? नहीं है। हालेलुया। जितना भी अधिकार है सारे यीशु मसीह का अधिकार का अधीन में है। हालेलुया। इसलिए यीशु मसीह का नाम से बीमारी का शक्ति से जब हम कहते हैं बीमारी छोड़ के जाते हैं। दुष्टात्मा का झुंड से यीशु मसीह का नाम से बोलने का समय यीशु का नाम सुन सुन के वो भागते हैं। क्यों? यीशु मसीह का नाम का सामने कोई भी भूत को नहीं खड़े हो सकते, भूत का झुंड को भी नहीं खड़े हो सकते। हालेलुया। वो एकमात्र अधिपति है। और तीसरा,
राजाओं का राजा,
और राजा होगा राजा है। हालेलुया। आप लोग बहुत सारे राजा लोगों को देखा होगा, नेता लोगों को देखा होगा, लेकिन हमारा यीशु नेता होगा नेता है, राजा होगा राजा है। हालेलुया। और
प्रभुओं का प्रभु है,
वो प्रभुओं का प्रभु है। बहुत सारे प्रभुओं को देखा होगा, बहुत सारे प्रभु मानने वाला, प्रभु का नाम पुकारने वाला लोगों को देखा होगा, बहुत सारे प्रभु लोगों का तस्वीर देखा होगा, लेकिन हमारा यीशु उसमें से एक प्रभु नहीं है। वो प्रभुओं का प्रभु है। हालेलुया। वो प्रभुओं का प्रभु है। यीशु प्रभुओं का प्रभु है। एक साधारण प्रभु नहीं है, बाकी प्रभु जैसा एक प्रभु नहीं है, लेकिन यीशु मसीह का प्रभुता के लिए एक फर्क है, वो ये है, वो प्रभु होगा प्रभु है। बोलिए प्रभु होगा प्रभु है। और
और अमरता केवल उसी की है।
हाँ, अमर्त्यता किसका है? केवल उनका है। हालेलुया। यीशु मसीह बताया मैं जीवन और पुनरुत्थान हूं। हालेलुया। मुझ पर विश्वास करने वाला व्यक्ति मारे हैं तो भी जी उठेंगे। हालेलुया। मुझ पर विश्वास करने वाला व्यक्ति कभी भी नहीं मरेगा। यीशु मसीह आकर लाजर का कब्रिस्तान में आके बताया, लाजर बाहर आ जाओ। आमीन। यीशु आके बताया, देखो पाताल और मृत्यु का कुंजी मेरा पास है। आमीन। मृत्यु को कोई अधिकार यीशु के सामने नहीं है। वो अमर्त्यता केवल उनका है। हालेलुया, हालेलुया, आमीन, आमीन, आमीन।
हालेलुया, आमीन, आमीन।
और पढ़िए।
और वह अगम्य ज्योति में रहता है।
आ, वो अहमय ज्योति में रहते हैं। इसलिए जब हम कलीसिया में आते हैं मोमबत्ती अगरबत्ती लेके नहीं आते हैं। क्यों? हमारा परमेश्वर अंधकार में नहीं रहते हैं। कहाँ रहते हैं? ज्योति में। दिन में कोई सरकार स्ट्रीट लाइट जलाते हैं क्या? नहीं, गलती से कभी-कभी <laughs> ऐसे रहते हैं, लेकिन रात का समय स्ट्रीट लाइट चलते हैं। आमीन। दिन में नहीं चलाते। क्यों?
क्यों? सूरज का ज्योति का सामने मनुष्य बनाया हुआ कोई इलेक्ट्रिसिटी का बल्ब का जरूरत नहीं है। ऐसे तो हमारा परमेश्वर अहमय ज्योति में रहने वाला। हालेलुया। कौन है? अहमय ज्योति। इसका मतलब क्या है? सूरज से भी हम देखने वाला सूरज से भी करोड़ों करोड़ों करोड़ों, कितना करोड़ बोल सकते हैं, उतना करोड़ों से भी ज्यादा शोभामय अनुभव में ज्योतिर्गम बनकर रहने वाला परमेश्वर है हमारा परमेश्वर। हालेलुया। यीशु मसीह बताया है मैं जगत का ज्योति हूं। आमीन। यीशु मसीह में विश्वास करने वाला हम भी जगत का ज्योति बन चुका है। आमीन। सूरज से एनर्जी स्वीकार करके बाकी तारा जैसे चमक चमकते हैं, उदय सूर्य यीशु मसीह से हम रोशनी स्वीकार करके इस दुनिया में हम चमकने वाला तारा है। हालेलुया। इसलिए क्रिसमस का दिन में हमारा घर का ऊपर हम तारा नहीं टांगते हैं, क्योंकि हम खुद तारा है। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए केवल मकान के ऊपर चमकने वाला तारा नहीं, गली के अंदर चलने वाला तारा बनना है। हालेलुया। आपका ऑफिस के अंदर यीशु मसीह को दिखाने वाला तारा बनना है। आपका गली में, आपका ऑफिस में, आपका समाज में, आपका खानदान में यीशु मसीह को दिखाने वाला, यीशु मसीह से पाया हुआ ज्योति हम तारा जैसा दिखाना है। हमारा यीशु मसीह कौन है? अहमय ज्योति में रहते हैं। हालेलुया। अहमय ज्योति। घर पे जाके सोचना अहमय ज्योति क्या होते हैं। हालेलुया। इतना बड़ा ज्योति का मालिक है हमारा यीशु मसीह। इसलिए हमारा यीशु मसीह का सामने चमकने वाला बल्ब का जरूरत नहीं, कोई अगरबत्ती मोमबत्ती का जरूरत नहीं, कोई दीप का जरूरत नहीं, कोई तेल का जरूरत नहीं। हमारा परमेश्वर अंधकार में रहने वाला नहीं, अंधकार को दूर करने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। इतना बड़ा ज्योति, जगत का ज्योति, हम ज्योति परमेश्वर है, हम आराधना करने वाला परमेश्वर। हालेलुया। और पढ़िए।
और ना उसे किसी मनुष्य ने देखा और ना कभी देख सकता है।
आ, आ, कोई मनुष्य उनको अभी तक असली में नहीं देखा। असली में परमेश्वर को कोई अभी तक नहीं देखा। एक बार मूसा परमेश्वर से बताया, परमेश्वर आप बहुत बार मेरे से बात किया, मुझे चलाया, बहुत कुछ, प्लीज एक बार आप मुझे दिखाइए, आप कौन है, कैसे है, आपका शक्ल दिखाइए। परमेश्वर बताया, देखो अगर मेरा असली रूप आप देखे तो आप जिंदा नहीं रहेगा।
मेरा असली रूप देखे तो तुम जिंदा नहीं रहे, फिर भी तुम्हारा रिक्वेस्ट मैं पार्शियली आपको पूरा करना चाहता हूं। परमेश्वर उनको क्या किया, एक पहाड़ में लेके गया। उसके बाद परमेश्वर बताए, मैं तुम्हारा सामने से जाएंगे, उस समय तक मेरा हाथ से तुम्हारा फेस को मैं हाँ क्या करेंगे, कवर करेंगे, मेरा पीछे साइड आप देखेंगे। हालेलुया। मुझसे आमने सामने आप देखें तो आप भस्म बन जाएगा। इसलिए परमेश्वर उनको थोड़ा से परमेश्वर का बैक साइड दिखाया। ऐसे दर्शन पाया हुआ व्यक्ति दुनिया का सबसे बड़ा पास्टर बन गया है। Hallelujah, hallelujah. लेकिन बाद में वो ज्योतिर्गम परमेश्वर, वो अहमय ज्योति में रहने वाला परमेश्वर इस धरती पर आ गया, अपना दिखाने के लिए हमारा जैसा बन गया गया। हालेलुया। हम यूहन्ना सुसमाचार एक का चौदह में हम पढ़ते हैं, पढ़िए एक का चौदह भी, ये भाग नहीं छोड़ना।
और वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया।
आमीन। अठारह वचन भी,
परमेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता पुत्र जो पिता की गोद में है उसी ने उसे प्रकट किया।
हाँ, आमीन, हालेलुया। परमेश्वर को कोई अभी तक नहीं देखा, इसलिए लोग अपना आ, सोच में, भावना में परमेश्वर को अलग-अलग रूप में बनाया, लेकिन परमेश्वर खुद आके प्रकट कर दिया, वो ये यीशु मसीह। हालेलुया। इसलिए आप आमने सामने कोई परमेश्वर को देखना चाहते तो अभी एक मार्ग है, यीशु मसीह को देख लीजिए। हालेलुया। क्रूस के ओर देख लीजिए, पुनरुत्थान पाया हुआ यीशु मसीह को देख लीजिए, आपका सामने गुनने, घूमने वाला यीशु मसीह को देखिए, असली में वो ये तेजोमय परमेश्वर। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मुझे विवरण करने के लिए बहुत सारे, आ, इच्छा है, लेकिन समय का कमी का कारण मैं हम कट शॉर्ट करता हूं। हमारा परमेश्वर कौन है? हम मैं ज्योति में रहते हैं, कोई अभी तक उनको नहीं देखा है, नहीं देख सकते हैं। इसलिए वो एक प्रोग्राम बनाकर, प्रोजेक्ट बनाकर हमारा बीच में आ गया, अपना दिखाने के लिए आया, वो ये यीशु मसीह। यीशु मसीह कौन है? अदृश्य परमेश्वर का दृश्य रूप। हालेलुया। वो तत्व का चाप है। आमीन। वो सारे चीज उनमें है, सारे सिद्धांत, सारे चीजों का स्रोत यीशु है। यीशु मसीह को अच्छा से अगर पहचानने के लिए आपका मन में दर्शन मिला है तो आप सबसे बड़ा भाग्यशाली है। आमीन। यीशु मसीह के साथ जो, आ, यीशु मसीह के बारे में जो कॉन्सेप्ट यहूदी लोगों रखा है वो गलत हो गया, इसलिए यीशु मसीह को नहीं पहचान पाया। आमीन। आजकल भी यीशु मसीह के बारे में बाहर का लोग अलग-अलग कॉन्सेप्ट रखते हैं। वो बाहर का बंदा है, वो इज़राइल में आया है, वो ख़त्म हो गया है, वो बाहर का परमेश्वर है, वो 2000 साल के बाद आया हुआ छोटा परमेश्वर है। इस प्रकार का अलग-अलग बातें यीशु मसीह के बारे में बताते हैं। यीशु मसीह का बारे में कॉन्सेप्ट आपका गलत होने का कारण यीशु मसीह का महिमा आपको देख नहीं पा रहे। आमीन। ये सारी चीज छोड़कर ऐसे विश्वास कीजिए, वो अदृश्य परमेश्वर का दृश्य रूप है। हालेलुया। जब समय पूरा हुआ, अहमय ज्योति में रहा हुआ परमेश्वर आपको बचाने के लिए, अपना प्रकट करने के लिए इस दुनिया में आ गया है। एक बेटा बनकर, एक कुंवारी स्त्री का पेट से।